हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस कम्युनिटी शील्ड फाइनल मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Manchester United versus Manchester City के बीच। तो गाइस, ये दोनों क्लब्स एक दूसरे के आर्च राइवल्स हैं और ये जो कम्युनिटी शील्ड होता है ये सीजन स्टार्ट होने के एक वीक पहले पहले खेला जाता है और ये मैच खेला जाता है winners of last season Premier League जो कि मैनचेस्टर सिटी है versus the winners of last season FA Cup जो कि मैनचेस्टर यूनाइटेड है। तो इन दोनों आर्च राइवल्स के बीच ये मैच खेला जाएगा। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच को जनरली टीम्स उतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लेती है, काइंड ऑफ इसे एक ग्लोरीफाइड फ्रेंडली माना जाता है, तो इसमें टीम्स बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं डालती। इनफैक्ट सिटी लास्ट चार ईयर से लगातार प्रीमियर लीग जीतते आ रही है, तो उन्होंने पिछले अपने तीन जो लगातार कम्युनिटी शील्ड फाइनल खेले वो तीनों ही मैचेस हारे हैं, जबकि आप जानते हैं सिटी एक वर्ल्ड क्लास टीम है। तो सिटी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं डालेगी मेरे अकॉर्डिंग, यूनाइटेड भी नहीं डालेगी, काइंड ऑफ एक तरीके से इनकी प्रैक्टिस जरूर हो जाएगी सीजन स्टार्ट होने से पहले। और इस मैच में दोनों ही टीम के कुछ मेन मेन प्लेयर्स भी अनअवेलेबल हैं। तो गाइस, अगर इस वाले मैच की बात की जाए तो यहाँ पे फिलहाल फेवरेट सिटी होने वाली है। ऑल्दो यूनाइटेड टक्कर दे सकती है, कम्युनिटी शील्ड मैच है, सिटी को हरा भी सकती है, लेकिन अभी के लिए हम स्मॉल लीग में सिटी को ही बैक करेंगे। अभी भी क्वालिटी में सिटी एक बेटर टीम है और यूनाइटेड ने कोई अच्छी साइनिंग्स भी की है, बट उनके जो एक साइनिंग थी यूरो वो तो इंजर्ड हो गए, जगजी यहाँ पे खेल सकते हैं, बट स्टिल मुझे लगता है यहाँ पे फेवरेट सिटी होने वाली है। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम मैन सिटी को ही बैक करते हुए अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइस, सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले हम स्टार्ट करेंगे मैन सिटी से। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे सिटी स्लाइट फेवरेट है, फेवरेट हो सकती है। अभी मैं इनके थोड़े ज़्यादा यानी कि मैं सिक्स या सेवन प्लेयर सिटी के पिक करने वाला हूँ। तो गाइज अब सिटी की प्रोबेबल लाइन पर नजर डालते हैं। स्टीवन ओर्टेगा होने वाले इनके गोलकीपर, जो इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे क्योंकि काइल वॉकर यहाँ पे अनअवेलेबल हैं, तो Rico Lewis Rico Lewis right back होंगे, अकेंजी और डियाज दो सेंटर बैक होंगे और गोडियोल होंगे लेफ्ट बैक। तो यहाँ पे वैसे मुझे लग नहीं रहा क्लीन शीट किसी के आगे, मुझे लग रहा है अगर सिटी जीतेगी भी एक आध गोल यूनाइटेड निकाल सकती है, बट स्टिल मैं मैक्सिमम डिफेंडर सिटी को ले जाऊंगा because ज़्यादा पोजीशन ये रखेंगे अपने पास, और मैं भी अगर दोनों में किसी एक टीम का ज़्यादा चांस है क्लीन शीट का, वो भी सिटी का है, तो मैं अभी मैक्सिमम डिफेंडर मैन सिटी के लिए आ रहा हूँ। फिलहाल मैं चारों तो नहीं ले आ रहा हूँ, लेकिन मैं अभी इन चार में कोई तीन डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। और अभी जो मेरी टॉप थ्री चॉइस है वो है Gvardiol, Rico Lewis and Akanji. मेरे according full back must pick है। ग्वार्डियोल, रिको लुइस दोनों अटैक भी करते हैं, दोनों डिफेंसिव भी अच्छे हैं। इनफैक्ट ग्वार्डियोल का तो आपको याद होगा लास्ट लास्ट में जो लास्ट सीजन के एंड एंड के मैचेस थे उसमें कितना इंप्रेसिव परफॉर्मेंस था, गोल्स भी काफ़ी मार रहे थे। तो Gvardiol, Rico Lewis must pick है। अकेंजी डियाज में एक क्लोज कॉल है, फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, बट फिलहाल मुझे स्लाइडली अकेंजी ज़्यादा बेटर लगता है डिफेंसिव वाइज और पासेस वगैरह में, और थोड़ा मिडफील्ड में भी इन्वर्ट कर सकते हैं। इस वजह से अभी के लिए मैं लुइस, अकेंजी और ग्वार्डियोल ले रहा हूँ, बट आप अकेंजी वाले प्लेस में चाहे तो डियाज ले सकते हो, बट अभी मैं तीन डिफेंडर लेके गया हूँ, लुइस, अकेंजी एंड ग्वार्डियोल। अब रॉड्री भी यहाँ पे अनअवेलेबल है, अभी रेस्ट ही कर रहे हैं यूरोस के बाद, तो इस वजह से उनके प्लेस में कोवाचिच खेलेंगे डीएम वाले रोल में। ऑल्दो अगर कोवाचिच सेंट्रली खेलते एक अच्छे ऑप्शन होते, लेकिन डिफेंसिव मिडफील्ड में खेल ले अटैकिंग फ्रीडम कम हो जाती है, तो अभी के लिए मैं कोवाचिच को यहाँ पे इग्नोर कर रहा हूँ। फिलहाल मैं जो दो अटैकिंग मिडफील्डर्स खेलेंगे डिब्राइना और बर्नार्डो सिल्वा, दोनों को लूंगा। दोनों सिटी के बेस्ट मिडफील्डर्स में काउंट होते हैं, दोनों ही केपेबल है गोल असिस्ट करने में। इनफैक्ट डिब्राइना तो इस मैच में वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन होंगे, तो मैं कोवाचिच तो इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन मैं दोनों डिब्राइना और बर्नार्डो सिल्वा को लेके गया हूँ। अब गाइस दो जो वाइट प्लेयर्स होंगे वो होंगे Jack Grealish and Oscar Bobb. अब जैक ग्रिलिश के बारे में तो आप जानते होंगे, लास्ट सीजन भी रेगुलर फीचर करते थे, लेकिन ऑस्कर बॉब के बारे में शायद आपको नहीं पता होगा, बट एक ये बहुत टैलेंटेड सिटी का यंगस्टर है और इस सीजन इनको काफ़ी मौके मिल सकते हैं, क्योंकि अब जूलियन अल्वारेज एटलेटिको मैड्रिड चले गए हैं, तो यहाँ पे बॉब को काफ़ी चांसेस मिलेंगे। और जो प्री सीजन फ्रेंडलीज वगैरह हुए थे उसमें भी जो इनका परफॉर्मेंस था वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव था। तो अगर आपको सेफ जाना है आप ग्रिलिश लेना, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पे एक पॉइंट लूंगा और मैं ऑस्कर बॉब के साथ जाऊंगा, because मुझे प्री सीजन में काफ़ी अच्छे लगे, काफ़ी टैलेंटेड है, काफ़ी पोटेंशियल है, तो मुझे ऐसा लगता है आज यूनाइटेड के अगेंस्ट अच्छा कर सकते हैं। तो अभी के लिए मेरे पॉइंट पिक होने वाले मिडफील्ड में ऑस्कर बॉब, बट आपको सेफ जाना है आप इनके प्लेस में ग्रिलिश लेना, लेकिन अभी मैं ग्रिलिश को इग्नोर कर रहा हूँ। बाकी अगर डोकू वगैरह खेलते हैं वो भी एक ऑप्शन हो सकते हैं। और फॉरवर्ड में आपकी खेलेंगे अर्लिंग हालैंड, बताने की जरूरत नहीं है, गोल मशीन है, लास्ट सीजन गोल्डन बूट जीता है, तो मस्ट पिक रहेंगे, पेनल्टी टेकर भी यही है। और अभी चेल्सी के अगेंस्ट जो फ्रेंडली खेला उसमें हैट्रिक मार के आए हैं, तो इस मैच में क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन रहने वाले हैं। तो गाइस ये मैन सिटी की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से अभी के लिए सेवन प्लेयर्स पिक किए, मैं तीन डिफेंडर ले गया हूँ, Rico Lewis, Akanji and Gvardiol. इसके अलावा मैं De Bruyne, Bernardo Silva, Oscar Bobb और अर्लिंग हालैंड को पिक करके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी हो अर्लिंग हालैंड ही लेते हैं। और ये मैंने सिटी के लास्ट सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के, आप ये स्टेट देख सकते हो। अब गाइस हम बात कर लेते हैं अपोनेंट मैनचेस्टर यूनाइटेड की। तो एंड्रे ओनाना होने वाले इनके गोलकीपर। I think city ज़्यादा पोजीशन रखेगी, ज़्यादा अटैक करेगी, यूनाइटेड काउंटर में खेलेगी, तो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा सेव्स ओनाना ही करेंगे, तो मेरे गोलकीपर यहाँ पे ओनाना होने वाले हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे, Dalot, Evans, Lisandro Martinez and हैरी अमास। अब जो डिफेंस सेक्शन है उसमें यूनाइटेड बहुत वीक है, वरान चले गए, न्यू इन्होंने डिफेंडर साइन किया था यूरो, वो इंजर्ड हो गया है और मोस्ट प्रॉब्ली हैरी मैगवायर भी नॉक की वजह से बाहर हैं। शायद अगर फिट हुए तो यूएस के ऊपर स्टार्ट करे, बट डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मुझे यूनाइटेड नज़र नहीं आ रही। तो अभी के लिए मैं यूनाइटेड का कोई भी डिफेंडर नहीं ले रहा हूँ। अगर सिटी इनको थ्रैश करती है जो करने में केपेबल है तो हो सकते हैं इनके कुछ कुछ डिफेंडर टेन या फाइव से भी कम पॉइंट थे, कुछ कुछ नेगेटिव में भी चले आए। बट अगर आपको कोई लेना है, नंबर वन मेरी चॉइस रहेंगे डियागो डालो। लास्ट सीजन के भी इनके one of the best player थे Fantasy वाइज, अटैकिंग वाइज भी अच्छे हैं, डिफेंसिव भी करते हैं। सेकंड चॉइस मेरी रहेंगे लेफ्ट बैक जो है हैरी अमास, अकेडमी का प्लेयर है और मैं फ्रेंडलीज में देख रहा था ये बंदा काफ़ी अच्छा कर रहा था, काफ़ी डिफेंसिव पॉइंट दे रहा था। अगर आप चाहे तो डालो के ऊपर अमास पे ही पॉइंट ले सकते हैं अगर आपको इनका कोई डिफेंडर लेना है। बट अभी के लिए मेरी number one choice Dalot, second Amass रहेंगे, लेकिन मैं फिलहाल कोई भी यूनाइटेड का डिफेंडर लेके नहीं गया। डिफेंसिव मिडफील्ड में कासेमीरो और मेनू खेलेंगे। कोबी मेनू को तो मैं इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन मैं अभी के लिए कासेमीरो ले रहा हूँ। ऑल्दो वैसे बहुत क्रिटिसाइज होते हैं अपने परफॉर्मेंस के लिए, लास्ट सीजन भी बहुत ज़्यादा खास नहीं था, फ्रेंडलीज में भी अच्छा नहीं किया, बट Fantasy वाइज ये हमेशा एक एसेट रहते हैं, बिना गोल असिस्ट के अच्छे खासे पॉइंट देते हैं because ये डिफेंसिव बहुत करते हैं। और मैंने देखा है बड़े मैचेस में कासेमीरो के गोल वगैरह भी आते हैं, तो मैं अभी के लिए कासेमीरो को ले आ रहा हूँ, लेकिन मैं अभी कोबी मैनो को इग्नोर कर रहा हूँ। ब्रूनो फर्नांडिस इनके बेस्ट प्लेयर हैं, पेनल्टीज में भी यही है, गोल असिस्ट चांस क्रिएट हर चीज़ करते हैं, तो ब्रूनो फर्नांडिस मैं गारंटीड लूँगा। अगर आपको क्लोज मैच लगता है तो आप सिंपली इन्हें स्मॉल लीग में वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, बट अभी शायद मैं वीसी तो ना करूँ, बट मैं as a player Bruno Fernandes को गारंटीड लेके गया हूँ। अब जो दो वाइट प्लेयर्स या विंग्स में खेलेंगे, एक साइड खेलेंगे लेफ्ट में रैशफोर्ड, राइट में खेलेंगे आमद डियालो। अगर आप लास्ट सीजन की फॉर्म में देखेंगे तो आमद डियालो की लास्ट सीजन के एंड एंड में फॉर्म बहुत अच्छी थी, प्री सीजन में भी काफ़ी अच्छा गया है, काउंटर अटैक में बहुत इंप्रेसिव है, तो आप चाहे तो आमद डियालो ले सकते हो। बट अभी के लिए ना मैं आमद डियालो ले रहा हूँ ना मैं रैशफोर्ड ले रहा हूँ, मैं एक नए प्लेयर पे पढ़ लूँगा, वो है जोशुआ ज़र्कज़ी। अब जो रैशफोर्ड है आप जानते हैं बड़े प्लेयर है, बट ये मुझे बहुत इनकंसिस्टेंट लगते हैं और बिना गोल असिस्ट के जल्दी सब भी हो सकते हैं, ज़्यादा पॉइंट भी नहीं देंगे। तो मैं फिलहाल दोनों डियालो और रैशफोर्ड को इग्नोर कर रहा हूँ। मैं ज़र्कज़ी ले रहा हूँ, इनकी न्यू साइनिंग है, बोलोनिया से आए, काफ़ी हाईली रेटेड यंगस्टर है। ये बंदा गोल असिस्ट भी करता कर सकता है और क्रिएटिव भी बहुत ज़्यादा है, तो मुझे ऐसा लगता है जोशुआ ज़र्कज़ी यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। बट एक चीज़ है, मुझे इनके मिनट्स श्योर नहीं है, क्योंकि अगर ऑफ डे जाता है, पहला ही मैच है, अभी जेल होने में थोड़ा टाइम लग सकता है, तो हो सकता है सेकंड हाफ में सेंचो या गर्नाचो फिट हुए, ये लोग अंदर आ सकते हैं। तो अगर आपको ज़र्कज़ी नहीं लेने, आप आमद डियालो और रैशफोर्ड में किसी को लेना, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे ज़र्कज़ी में पॉइंट ले रहा हूँ। फिलहाल मैं दोनों आमद डियालो और रैशफोर्ड को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये मैनचेस्टर यूनाइटेड की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किया, मैं गोलकीपर ले गया ओनाना, इसके अलावा मैं कासेमीरो, ब्रूनो फर्नांडिस और जोशुआ ज़र्कज़ी को लेके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी है वो फर्नांडिस ही लेते हैं। और ये यूनाइटेड के मैंने लास्ट सीजन के स्टेट शो किए हैं, आप ये स्टेट देख सकते हो।
अब गाइस आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उससे ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आगे को रेगुलर वीडियोस आएंगे। अभी टॉप फाइव लीग स्टार्ट हो रही है, Premier League, La Liga, Serie A, Liga, Bundesliga सब स्टार्ट होगी नेक्स्ट वीक से। तो सभी के मैं ऑलमोस्ट वीडियो डालता हूँ, तीन पर डे दो तीन वीडियोस आती हैं जब टॉप लीग चलती हैं, तो आप ज़रूर मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में। तो मैं अभी के लिए एक two one Man City victory के साथ जा रहा हूँ, टू नील थ्री नील भी हो सकता है, बट मुझे जहाँ तक लग रहा है एक आध गोल यूनाइटेड निकाल सकती है। तो मेरी prediction एक two one Man City victory की है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने ओनाना लिए हैं, तीन में डिफेंडर सिटी के ले गया हूँ because मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट है, तो मैं गॉडियोल ले गया, केंजी ले गया और लुइस ले गया। बाकी मिडफील्ड में मैंने कसेमीरो और फर्नांडिस लिए यूनाइटेड से, सिटी से मैंने लिया है बर्नार्डो सिल्वा, केविन डिब्राइना और मेरे पंट पे गया ऑस्कर बॉब, और फॉरवर्ड में मैंने अर्लिंग हालैंड और वहाँ मैंने जोसुआ जग्जी को पिक किया है। अब गाइज आप यहाँ पे दो या तीन चेंजेस कर सकते हो इस टीम में। पहला चेंज ये हो सकता है जो ऑस्कर बॉब है प्रॉपर पंट पिक है, अगर आपको सेफ जाना है आप उनको हटा के जैक ग्रिलिश ले सकते हो, नहीं तो आप अपोनेंट का एक प्लेयर भी ऐड कर सकते हो, समवन लाइक आमद डियालो अगर आपको लेना है, बट अभी के लिए मैं बॉब पे पॉइंट ले रहा हूँ। दूसरा चेंज आप डिफेंस में कर सकते हो, आप अकेंजी के प्लेस में डियास ले सकते हो। तीसरा चेंज आप कर सकते हो फॉरवर्ड सेक्शन में जो मैंने जग्जी लिया है, अगर आपको लग रहा हो फ्लॉप होंगे तो उनके प्लेस में या तो डिफेंस में डालो, या आपको लग रहा जग्जी तो फ्लॉप होंगे लेकिन रैशफोर्ड या आमद डियालो में कोई एक अच्छा करेगा तो आप एनी डे जग्जी को हटा के रैशफोर्ड या आमद डियालो में किसी को ले सकते हो। तो इन तीन एरियाज में आप चेंज कर सकते हो, बॉब, जग्जी और अकेंजी वाली में। फिलहाल कैप्टनसी जो है हालैंड को ही दी है, क्लियर कट ऑप्शन है। वीसी फोडन है नहीं तो यहाँ पे डिब्राइना टॉप क्लास ऑप्शन बन जाएंगे सिटी से। बाकी पॉइंट लेना है बर्नार्डो सिल्वा को दे सकते हो। क्लोज मैच आपको लग रहा है तो आप ब्रूनो फर्नांडिस को भी अपना वीसी कर सकते हो, बट अभी के लिए मैं मोस्ट प्रॉब्ली केडीबी को ही अपना वीसी करने वाला हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है, तो टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।